जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है जतिन और स्वागत है आपका Geo Affairs में। आज हम AI यानी artificial intelligence को लेकर डिस्कशन करेंगे। अब ये बात आपको भी पता है, दुनिया में टेक्नोलॉजी का ज़माना है और टेक्नोलॉजी किसको पसंद नहीं है, लेकिन टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा आकर्षित दिखती है, अगर उसका गलत यूज़ किया जाए तो ये ख़तरनाक भी हो सकती है। मेरे से ज़्यादा सोशल मीडिया के बारे में आप जानते होंगे कि टेक्नोलॉजी को लेकर दुनिया कितनी तरक्की कर चुकी है, जो कि एक काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है आपके, मेरे और हम सब के लिए। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि आप इसका किस तरह से यूज़ करते हैं। और अब तो AI यानी artificial intelligence भी आ गया है। दुनिया में टेक्नोलॉजी के ज़माने में कहा जा रहा है कि AI अब तक की सबसे बड़ी अचीवमेंट है। इतनी बड़ी अचीवमेंट आज तक दुनिया ने नहीं देखी है। इसको कुछ फ़नी एग्जांपल्स के साथ भी समझेंगे। वैसे मेरे से ज़्यादा तो आपको पता होगा कि AI को किस तरह से यूज़ किया जा रहा है। अगर आपको स्क्रिप्ट लिखनी है तो आप इसका यूज़ कीजिए, एडिटिंग करनी है तो आप इसका यूज़ कीजिए, इन्फॉर्मेशन और डेटा गेन करने के लिए आप इसका यूज़ कीजिए। और वहीं दूसरी वे में अगर देखें तो आजकल सोशल मीडिया में हम देखते हैं वर्ल्ड लीडर्स की फ़नी इमेज किस तरह से क्रिएट होती है, ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ। दूसरा, आपको पता है कि आजकल पीएम मोदी जी के सॉन्ग्स क्रिएट किए जा रहे हैं, यानी किसी दूसरे के सॉन्ग्स को पीएम मोदी जी की वॉइस में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो देखो, ये मैं आपको फ़नी एग्जांपल दे रहा हूँ, बाकी अगर इसका गलत यूज़ होता है तो ये बहुत ज़्यादा गलत है। क्योंकि देखो, मैं क्लियर कर देता हूँ कि AI का होना रेवोल्यूशनरी तो है, लेकिन अगर इसका ब्लैकमेलिंग करने के लिए या फिर किसी भी गलत काम के लिए यूज़ होता है तो ये बहुत ज़्यादा गलत है। और आप भी समझ रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। देखो, आप भी मेरी बात से एग्री करोगे कि AI को लेकर कंपनीज़ को कुछ रूल्स और रेगुलेशन लाने की ज़रूरत है और कुछ ऐसी चीज़ें जिन पर AI को पूरी तरह से प्रतिबंध लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि फ़नी टॉपिक्स अपनी जगह है और गलत चीज़ें अपनी जगह है। तो ये बात हो गई AI को लेकर, लेकिन अब समझते हैं कि कंट्रीज़ के बीच AI को लेकर किस तरह से राइवलरी चल रही है। देखो, AI एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है इन्फॉर्मेशन और डेटा गेन करने का, और ज़्यादातर AI कंपनीज कहाँ की है? चाइना और अमेरिका की। तो देखो, यूएस किसी भी तरह से नहीं चाहता है कि चाइना उसको किसी भी फील्ड में बाईपास कर दे। इन दोनों देशों के बीच एक कंपटीशन तो चल रहा है AI को डेवलप करने के लिए, और इसके लिए यूएस क्या कर रहा है ये भी देख लो। पिछले साल की बात है, यूएस ने चाइना में ai technology के डेवलपमेंट की स्पीड को कम करने के लिए यूएस के कॉमर्स डिपार्टमेंट ने चाइना और रशिया में एडवांस चिप्स के एक्सपोर्ट्स पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी थी, क्योंकि टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए आपको हाई क्वालिटी चिप्स की ज़रूरत होती है। और दूसरा देखो, ये कंपटीशन अब चाइना यूएस तक सीमित नहीं रहा है, अब ये पहुंच गया है मिडिल ईस्ट तक। कैसे? अब देखो, सऊदी अरब, यूएई तो ये चाहते हैं कि उनकी ऑयल पर डिपेंडेंस पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, इसलिए ये फ्यूचर के लिए AI में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और दूसरा, आप सब जानते हो कि ईरान की इकॉनमी सैंक्शंस की वजह से काफ़ी ज़्यादा चरमराई हुई है, लेकिन एक फील्ड में ईरान काफ़ी ज़्यादा आगे है, वो है हैकिंग को लेकर, क्योंकि कहा जाता है कि साइबर पावर को लेकर ईरान काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ कर चुका है और इसलिए AI को लेकर ईरान काफ़ी सीरियस भी है। और फिर आता है इसराइल और कतर, ये दोनों देश भी AI में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्योंकि इसराइल के पास भी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट की कैपेबिलिटी है और यूएस इस बात से भी चिंता में है क्योंकि चाइना अब इसराइल के साथ भी अपने रिलेशंस को मजबूत कर रहा है। इसराइल में हुआवेई, शाओमी जैसी चाइनीज़ कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, वहाँ पर अपने सेंटर्स ओपन कर रखे हैं और China chips development, technology development को लेकर भी वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर चुका है, क्योंकि हिस्टोरिकली इसराइल और यूएस के रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहे हैं, इसलिए यूएस नहीं चाहता है कि उसके किसी भी करीबी देश के साथ चाइना के रिलेशन स्ट्रॉन्ग हो। ये बात सिर्फ इसराइल की नहीं है, देखो चाइना इसराइल के साथ साथ सऊदी अरब, यूएई, ईरान, इन सब देशों के साथ भी सेम काम कर रहा है। तो अब देखना होगा कि AI को लेकर फ्यूचरिस्टिक वर्ल्ड में कौन-कौन सी डेवलपमेंट्स होंगी। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए Jai Hind, Jai भारत।